नमस्कार दोस्तों, मेरे इस चैनल में आप सबका स्वागत है। चलिए आज के इस वीडियो पर हम सीधी भर्ती के बारे में चर्चा करेंगे। सबसे पहले मैं अपने पिताजी का आपको एग्जाम्पल देता हूं। मेरे पिताजी आपका जूनियर इंजीनियर के पोस्ट में रहे और उसके बाद आपका सब डिविजनल ऑफिसर या फिर समझ लीजिए असिस्टेंट इंजीनियर में पहुंचे। इतने साल का तजुर्बा, मतलब स्टेट गवर्नमेंट के जो डिपार्टमेंट में आपका प्रमोशन बहुत जल्दी नहीं होता, अगर रेलवे वेलवे हो तो हो जाता है, लेकिन स्टेट गवर्नमेंट में नहीं होता, जिसकी वजह से उन्होंने आपका लगभग 28 साल का समय दिया एक ही पोस्ट पे और उसके बाद प्रमोट हुए। प्रमोट हुए तो उनका अनुभव तजुर्बा काफ़ी ज़्यादा था। तो बहुत बार ऐसा होता है जब आप 28 साल 30 साल, हर कोई की बात नहीं कर रहा हूँ, पर इतने साल के बाद जब आप प्रमोट होते हैं तो आपका अनुभव काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। फील्ड का अनुभव एज वेल एज और डॉक्यूमेंटेशन का भी हो जाता है, सभी चीज़ का हो जाता है। तो एक तरीके से आप जब पहुँचे वहाँ पर, तो अब होता क्या है कि नए एसडीओ आ रहे हैं मान लीजिए उनके साथ वाले, या फिर आप खुद सब इंजीनियर हैं या जूनियर इंजीनियर हैं, आपके ऊपर अफसर आया, डायरेक्ट आ सकता है वो, एग्जाम पास किया और एक साल के अंदर आ सकता है। हालांकि ट्रेनिंग थोड़ी बहुत होती है, बट फिर भी असली फील्ड तो असली फील्ड होता है। तो उस समय बहुत दिक्कत आती है सोच की, क्योंकि असली अनुभव तो उनके जूनियर सबॉर्डिनेट को होता है। आईएएस UPSC exam में भी यही होता है। UPSC exam में आप डायरेक्टली अगर रिक्रूट होते हैं, बहुत सारे पोस्ट में, कलेक्टर पोस्ट में जाते हैं, ये सब आईएएस एसपी ये सब में जाते हैं, तो इनकम टैक्स में भी जाते हैं, ठीक है, रेवेन्यू में भी जाते हैं, रेलवे में भी जाते हैं, बहुत सारे आपके अलग-अलग शाखाएं हैं, उसमें हम जा सकते हैं। अब मान लीजिए इनकम टैक्स में आप पहुंच गए, इनकम टैक्स बिल्कुल वाइट कॉलर, ज़्यादा पॉलिटिकल प्रेशर नहीं होता है, इनकम टैक्स का जो भी काम रहता है वो होता है। अब होता क्या है, एक कोचिंग इंस्टीट्यूट ने भी इसका डिस्कस किया था, Divya Kriti सर ने भी इस बारे में बताया था बहुत शॉर्ट वीडियो में। तो अब मान लीजिए इनकम टैक्स ऑफिसर आप बन गए, ठीक है, और आपके जो नीचे वाले हैं वो ssc exam जो नॉर्मल होता है ना ssc exam, उसको पास करके आए हैं और 12 साल से हैं। अब आप तो उनके अफसर बन गए। वहाँ पर जब आप पूरी सीट देख, क्योंकि देखिए वहाँ जाने के बाद आपको बाबर, आपको अकबर, ये सब कुछ काम नहीं आने वाला, वहाँ दूसरी बैलेंस शीट काम आएगी, कैसे टैक्स लगता है, क्या है, ये सब सारी चीज़ें वो आपसे ज़्यादा जानता है। अब आपको वहाँ पर स्मार्ट बनना है, आपको वहाँ पर रियलाइज़ कराना है कि मुझे बहुत सारी चीज़ आती है, नहीं आती है फिर भी आती है। तो ये बहुत डिफिकल्ट टास्क हो जाता है और ऐसा होता है, अक्सर ऐसा होता है जब हम सीधी भर्ती में पहुंचते हैं। एक दो साल में वो रिकवर हो सकता है, हो जाता है, बट इनिशियल स्टेज में ये दिक्कत आती है। वहाँ बाबर और अकबर नहीं मिलता हमें। आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो इंटरेस्टिंग वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए मेरे चैनल The Thinking Indian को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो चलिए मिलते हैं अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में। वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद।